अस्सलाम अलेकूम, वेलकम बैक टू मैं चैनल आज की वीडियो में छोटी बच्चियों के लिए फ्रॉक का बहुत ही प्यारा सा स्टाइल आपके साथ शेयर करूँगी यह देखिए इसके साथ हमने कैपरी बनाया है सिंपल सा पहले मैं आपको कैपरी दिखाती हूँ कैपरी के उपर कंट्रास कलर की लैस लगाई है और लैस हमने लगाई है गुम स्लाइट के साथ हाफ लैस अंदर की तरफ की है और हाफ बाइर की तरफ और नीचे से वोल्ट कर दिया है और ये देखिए बहुत प्यारा और बहुत सिंपल अच्छा लग रहा है उपर कैपडिक इलास्टिक लगाई है ये बिल्कुल रेडी मेर स्टाइल में लग रहा है और इस तरह का घर पे इजी ली बना सकते है फ्राग इसका बहुत प्यारा सा है प्लेन कपड़ा था और इसके साथ मैंने जामावार के जो कट पीस पड़े हुए थे उनके साथ डिजाइनिंग की है ये देखिए बलाउस का स्टाइल बनाया है उपर मैंने ये बनार सी जामावार है वो लगया है और नीचे लोन का कपड़ा यूज किया है इसलिए कि जामावार की जो स्लाइया है वाश करने के बाद निकल जाती है नीचे लोन का कपड़ा लगया है कि वो बिल्कुल फिट रहे गले पे भी पाइपिंग इसी कपड़े की है, फैंसी कपड़े की और चुनट बहुत प्यारे से, ये देखिए, चुनट डालके, नीचे भी हमने यही कपड़े की ही डिसाइनिंग की है कोई ज्यादा इसमें लैसे वगरा यूज नहीं हुई, जो कट पीस, फैंसी सूट में से बच जाते हैं उन पीसीज के साथ आप बच्चियों के ड्रेस को बहुत अच्छा डिजाइन कर सकते हैं और यह देखिए, साइडों पे मैंने डोरी लगाई है और डोरी के साथ बहुत प्यारी से फूल लटकन बनाए हैं हमने यह देखिए, अगर आप इस तरह के लटकन बनाना सीखना चाहते हैं तो इसकी वीडियो भी हमारे चैनल पे मौजूद है, आप सीख सकते हैं भी आपको मिल जाएगी और यह देखिए, कंट्रास्ट भी बहुत खुब्सूरत लग रहा है और बाजू देखिएगा, बाजू इसकी हमने पफ स्लीव्स बनाए है पफ स्लीव्स बच्चियों को बहुत अच्छे लगती हैं उपर की तरफ चुनड़ा आ जाती है और ऐसी बहुत प्यारा सा फूल सा बन जाता है शोल्डर पे अगर आप यह वाले बाजू कटिंग और स्टिचिंग सीखना चाहते हैं तो इसकी वीडियो भी हमारे चैनल पे मौजूद है आप जरूर देखिएगा इफराक की कमप्लीट डिजाइनिंग आप देख सकते हैं और इसी तरह से आप अपनी चोटी बिच्चिंग के ड्रेस को डिजाइन कर सकते हैं इसके इलावा अगर आप कुछ भी सीखना चाहें तो आप हमें कॉमेंट्स में बताइए हम आपके कॉमेंट्स के मताबिक वीडियो बनाके आपके साथ शेयर करेंगे इन्शालला अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो जरूर लाइक करतीजिए अलहाफेज